दोस्तों, आज का ये वीडियो हिंदी सिनेमा के जुबली कुमार कहे जाने वाले राजेंद्र कुमार का है। अपनी रोमांटिक अदाओं से दर्सकों का दिल जीत लेने वारे राजेंद्र कुमार बले ही आज हमारे बीश नहीं है। लेकिन उनका गाना हर सादी की सान बन जाता है। बहारों फूल बर्साओ मेरा महबूब आया है। ऐसा गाना बन गया जिसके बगेर हर बरात अधूरी है। खेर आज हम बात करेंगे कि कैसे राजेंद्र कुमार फिल्मों में आये और क्यों उन्हें सस्ता दिलीब कुमार कहा जाता था। साथ ही ये भी बात पताएंगे कि किस फिल्म के बाद लोग उन्हें मुसल्मान समगने लगे थे। एक ऐसा बंगला जिसे लोग भूतिया बंगला कहते थे और कैसे उस भूतिया बंगले ने राजेंद्र कुमार की किसमती पलट दी। जब भारत रत्न सहनाई वादक बिस्मिल्ला खाने राजेंद्र कुमार से पहली मुलाकात की तो आखिर क्या कह दिया राजेंद्र कुमार स तो नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने फेवरिट यूट्यूब चैनल ब्लूटिफुल बॉलिवुड बे इस वीडियो के अंत में हम राजेन कुमार सहाब की फिल्मों से जुड़ी दो ऐसी घटनाओं का जिक्र करेंगे कि वो जब राजेन कुमार सहाब के साथ घटित हुई तो हमारे जुबली कुमार राजेन कुमार भी रोने लगे राजेन कुमार का जन 20 जुलाई 1939 को भारत के पंजाब में सियाल कोट सहर में हुआ था जो कि अब पाकिस्तान में है राजेन के दादा जी मिलिटरी के कॉंट्रेक्टर हुआ करते थे और उनके पिता जी कराची और सिंध में कपड़े का व्यापार किया करते थे लेकिन धर्म के नाम पर हुए मुल्क के बटवारे ने उनके परिवार को आराम गाह से छीन कर एक रिफ्यूजी में बदल दिया था राजेन कुमार के परिवार को अपना सब कुछ छोड़कर दिल लिया आना पड़ा अब हुआ यूँ कि परिवार के लिए पैसा जरूरत थी और पैसे कमाने के लिए कोई जरिया चाहिए था दिल्ली आकार राजेन कुमार ने सोचा जब कुछ करना ही है तो कुछ धंका करते हैं उन्होंने फिल्मों की राँ पकड़ने की सोच ली लेकिन उस समय उनके पास पैसों की इतनी किल्लत थी कि ट्रेन का किराय तक जेब में नहीं था राजेन कुमार ने अपने मन का काम करने के लिए अपनी कलाई से घड़ी उतारी और उसे 65 रुपे में बेज दी अपने सपनों को पूरा करने के लिए ट्रेन पकड़ी और पहुँच गए सपनों की नगरी बंबई अब मुंबई पहुचने के बाद बहुत दिन तक तो स्ट्रगल चलता ही रहा उसी बीच उनकी मुलाकात हुई डिरेक्टर एच एस रवेल से राजेन कुमार जब बॉलीविड में असिस्टेंट डिरेक्टर के रूप में काम कर रहे थे उसी दोरान डिरेक्टर केदारना सर्मा की नजल राजेन कुमार पर पड़ी और उन्होंने अपनी फिल्म जोगन के लिए उन्हें साइन कर लिया इस फिल्म के लिए राजेंद्र कुमार को महच 15 रुपए मिले थे लेकिन ये उनकी पहली बॉक्स ओफिस पर हिट फिल्म साबित हुई भले ही उनका रोल छोटा हो लेकिन दर्सकों ने राजेंद्र कुमार जी की एक्टिंग को खूप सरहा राजेन कुमार में हर वो बात थी जो दिलीब कुमार में दिखती थी लोग उन्हें छोटा दिलीब कुमार कहने लगे थे इसके बाद साल 1957 में नर्गिस के साथ राजेन कुमार को मजर इंडिया फिल्म में काम करने का मौका मिला फिल्म में राजेन कुमार का किरदार तो बहुत ही चोटा था लेकिन उनके काम की जम कर तारीफ होई जल्दी राजेन कुमार एक स्टार की तरह उभर कर सामने आए वैसे आपको जानकर हैरानी होगी कि जब डिरेक्टर एचेस रवेल ने सहायक के तौर पर राजेन कुमार को रखा था तो महज 150 रुपए की तनखा पर उन्हें नोकरी दी थी उनके पास हिट फिल्मों की लंबी कतार थी साजन बिना सुहागन, बिन फेरे हम तेरे, गवार, गून जुठी सेहनाई, कानून, धूल का फूल, दिल एक मंदिर, मेरे महबूब जैसी नजाने कितनी हिट फिल्म दे डाली अब बात ही बात में जब फिल्म मेरे महबूब का नाम आ गया, तो चलिए इससे जुड़ा एक किस्सा भी सेयर कर लेते हैं मेरे महबूब में राजेन कुमार के किरदार का नाम था अनवर, और उन्होंने इस किरदार को इतना बखुबी निभाया है कि लोग उन्हें मुसल्मान समझने लगे उस समय अपवहों का सिलसिला इतना गरम था कि लोग कहने लगे थे कि जैसे दिलीब कुमार सहब ने फिल्मों के लिए अपना नाम यूसुप से दिलीब कर लिया उसी तरह राजेन कुमार सहब ने अपना नाम अनवर से बदल कर राजेन कर लिया जब वो फिल्मों में काम करने के लिए मुंबई में रहने लगे उस दोरान उन्हें कार्टर रोट पर एक खाली बंगले के बारे में पता चला वो तुरंद उस बंगले को खरीदने की जुगत में लग गए उस घर को लोग भूतिया घर मानते थे इस भूतिया घर में सिफ्ट होने के बाद राजे इंद कुमार की मानों किस्मत ही बदल गई उनकी फिल्में लगातार हिट हो रही थी पर दोस्तों वक्त एक सा कहां रहता है एक वक्त ऐसा आया जब राजे इंद कुमार की फिल्में चलना कम हो गई थी इसकी वज़े थी फिल्म इंडस्टी में आये एक नए चेहरा, उनका नाम था राजेस खन्ना, जी हां राजेस खन्ना की फिल्में उस दौर में काफी पसंद की जाने लगी थी, समय वो भी आया कि राजेन कुमार ने बतोर प्रोडूसर भी कई फिल्म में बनाई, उन्होंने अपने बेटे कुमार गवरो को अपने बैनर से ही बॉलिवुड में लांच किया, यह फिल्म थी लव स्टोरी, वर्स 1981 में आई फिल्म ब्लॉक बस्टर रही, और गवरो रातो रात बॉलिवुड स्टार बन गए, लेकिन आगे उनका केरियर कुछ खास नहीं रहा, इधर र राजेंद कुमार का सूरज ढल रहा था, राजेस खन्ना के सुपरिस्टार बनने में अभी कुछ वक्त था, फिर भी राजेस ने राजेंद कुमार के बंगले को खरीदने की इच्छाचत आई, और यह सब को हैरान करने वाला था, कई वर्सो बात पता चला कि राजेस खन् वो भी बड़े स्टार बन जाएंगे, और हुआ भी कुछ ऐसा ही, राजेस खन्ना जी की फिल्मे हिट तो हो ही रही थी, उस बंगले को खरीदने के बाद सुपर डूपर हिट होने लगी, जब राजेंद कुमार साहब का स्टारडम आस्मान पर चूर रहा था, तब ही उन् बजाने के एक्स्प्रिसन जरूर विस्मिल्ला खान साहब से सीखे, सैनाई वादक विस्मिल्ला खान साहब के हर एक एक्स्प्रिसन को राजेंद जी ने कौपी किया, चाहे वो कंदा हो ये सैनाई को उठा कर बजाने की अदा हो, फिल्म जब सुपर डूपर हिट हुई, त आपका रोल भी फिल्म में था, मैं तो पूरी फिल्म में अपने आपको ही देखता रहा, मुझे लगी नहीं रहा था कि ये सेनाई आप बजा रहे हैं, मुझे लग रहा था कि इस फिल्म में मैं रोल कर रहा हूँ, तो ये थी राजेन कुमार सहाब की अदाएगी, जो फिल्म में फिल्मों के रोल को जीवान कर दिया करते थे वैसे राजینぎ कुमार सहाब ने 80 फिलमें लग बग की उसमें से 35 फिल्में सिलवर जबली रही राज़ैंट कुमार सहाब कहते थे कि जब वो फिल्म में acting करते हैं तो film को ही खाते हैं, film को ही पीते हैं, film को ही ओड़ते हैं, और film को ही विछाते हैं, इसकी मिथाल उनकी फिल्म कानून से मिलती है, जब बी आर चोपला और राजेंद कुमार साहब कानून फिल्म देख कर मिनर्वा एटाकीस से निकल रहे تھے, तब ही उनके पैरों पर एक गरीव आदमी आ के रोने लगता है कहता है साहब मेरा बेटा निर्दोस है प्लीज उसका मुकदमा लड़ लिजिये मेरा बेटा निर्दोस है और यही कहता रहा और चिलाता रहा राजेन कुमार साहब कहते रहे कि नहीं भाई मैंने तो सिर्फ अक्टिंग की है मैं कोई वकील नहीं हूँ फिल्म आरजू से भी जुड़ा एक ऐसा ही किसा है, जब डिरेक्टर रामानन सागर सहाब आरजू फिल्म बना रहे थे और हीरो थे राजेन कुमार सहाब, फिल्म रिलीज हुई और सुपर डूपर हिट हुई, कुछ दिनों बाद रामानन सागर सहाब के आफिस में एक तुम से मिलने के लिए एक लड़का पूने से आया है, तुरंट जल्दी से जल्दी ओफिस पहुच जाओ, जब राजेन कुमार ओफिस पहुचे, तुनों ने रामानन सागर के ओफिस में एक अपाहिज लड़के को कुर्सी में बैठे देखा, और राजेन कुमार सहाब को देखते ही, उस अपाहिज लड़के ने गुलाबो की माला राजेन कुमार जी के गले में डाल दी, और रोने लगा, कहने लगा, सर, सर मेरी एकसिडेंट में टांग कट गई थी, और मैं आत्मात्या करने वाला था, मैंने आपकी फिल्म आर्जू देखी, और आपका अपाह उत्तू थे, उन्होंने कहा, अरे भाई, मैंने तो सिर्फ अविने किया था, असल जिन्दिकी के हीरो तो तुम हो, अविने करते तो उस किरदार में पूरी तरीके से खो जाते थे, राजेन कुमार सहब को 1971 में भारत के सर्वोच सम्मानों में से एक पर्मसी एवाड से नव हो गया, बेटे के जन्म दिन के अगले ही दिन एक्टर की मौत हो गई, जबकि आठ दिन बार राजेन कुमार का बहत्तरवा जन्म दिन था, वैसे अगर आप राजेन कुमार जी से जुड़ी कुछ और जानकारिया जानते हों, तो प्लीज कमेंट बॉक्स में बताइएगा, साथी साथ आप ये बताइएगा कि राजेन कुमार पूरी फिल्म इंडिस्टीज में सबसे गहरा दोस्त किसे मानते थे, उन पर फिल्म आये गए कौन से गाने जो आपको आज भी अच्छे लगते हैं, जिने कभी कदार आप आज भी गुन गुना लेते हैं, मैं आपके कमे हमारे दोरा किये गए 10-12-15 घंटों की मेनत को और पृत्ताहित करता है, और सफल बनाता है, चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, जैहिन, जै भारत